आजकी इस वीडियो में बताने वाले हैं कि Facebook Post के किसी वी फो इन पर या वीडियो को Facebook के Story में कैसे लगाते हैं तो इस वीडियो को देखते रहें तो नमस्कार दोस्तो कोईक इंडिया चेनल में आपका स्वागाते तो चलिए सुरू करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले आपको Facebook open कर लेना होगा और Facebook open करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का interface दिखाई देगा जैसा कि आप देख पा रहे हैं जब लोग Facebook चलाते हैं तो उस दरान उनको Facebook post के किसी भी फोटो या वीडियो उनको पसंद आजाता है तो चाहते हैं कि हम इस फोटो या वीडियो को स्टोरी में कैसे लगाए तो आज किसी बीडियो में यही बताने वाले हैं तो इस टोरी में लगाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे share का option एक दिया गया है इस option के क्लिक कर लेना है इस चेर के उप्षन पर जैसी क्लिक किजेगा तो यहां पर आपके सामने यहां पर नीचे में तिन चार उप्षन आपको देखनों को मिलेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर पहला अप्षन दिया गया है तो इस पर जैसी क्लिक किजेगा तो यहां पर आपके देख सकते हैं यहां से आप टू एड़ एड़ स्टिकर यहां से आप तू एड़ एड़ स्टिकर भी कर सकते हैं आपको जो भी स्टिकर पसंद हो यहां से श्टिकर लगा सकते हैं अन्याता यहां से आप इस फोटो को से भी कर सकते हैं और यहां पर कैप्शन में कुछ आपको एक option दे दिया है share to story तो इस पर जैसी क्लिक किजिएगा तो यहां पर कहेगा your sharing a story तो यहां पर आपको क्लिक कर देना होगा और यहां घार आए कि यहां आपको 24 गंटा सब को दिखेगा तो चली यहां पर फिलाल हम इसको अब कर देते हैं ओके करेंगे तो इसके बाद देख सकते हैं प्रोसेसिंग में चला गया है और यहां से इस्टोरी में एड हो गया है तो इसको आद यहाँ पर जो अभी फोटो डाले है, वह सो कर रहा है, तो आभी फेस्बुक के फोटो या वीडियो को ऐसी ही स्टोडी में लगा सकते हैं, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया, तो इस वीडियो को लाइक कमेंट सेयर करिए, अगर आप इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइ कर लेके उनकी जो भी ने वीडियो अप्लोड हो जिससे आपको नोटिफिकेशन पर आप्त होगा तो आप फ़न ने वीडियो देख पाएंगे धन्य बाद